हेलो फ्रेंड्स वेलिकम नुए चानल स्टाइवेट कार्टे आज हमनों कुछ बहुत प्राब्लम्स पढ़ने जारे हैं मैंक्स में एक मार्ण के पास दो करोर रुपे थे उसने रुपी एक स्कूल बिल्लिंग को खड़ीने में लगा गिये अब उसके पास कितने पर शुपास बचे हैं COB आप मोचे करो थे फिर पर इस में स्कूल बिल्लिंग Maar cheap Money on buying school building अब उसके पास कितने कास बचे है इसके लिए हम अब इसे सब्ट्राइट करेंगे रुपीज 2 करोर माइनास रुपीज 1 करोर 36,7,085 टाप अब गया है 10 10-5, 5, 9-8, 1, 9, 9-7, 2, 9, 9-6, 3, 9-3, 6 ते हो गया रुपीज 63,92,915 तो उस आदमी के पास अब बच रहे रुपीज 1 करो छिए रुपीज 65,92,915 2. The cost of a chair is rupees 1485 How much is 469 such chairs cost? A chair का cost ता rupees 1485 अब हम लोग ऐसे ही 469 chairs का cost दूना है तो इसके लामें इंड़नों का multiply काने हैं अब हम लोग दूनेंगे अब हम लोग लिखेंगे statement cost of one chair equal to rupees 1485 अब हम लोग लिखेंगे number of chairs equal to 469 अब हम लोग लिखेंगे cost of 469 chairs cost of 469 चेर्स रुपीज 1,485, ढुनों, पूर 45, पुर 8 ज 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 जुट ज ज सिफर्ने ज ज ज ज ज ज ज ज ज सेवंग ज। 6, 7, 9 for the 36 36 to 43 9 to the 9, 13 6, 5 to the 30 6, 8 to the 48 51, 1, 5, 6 for the 24 पर 9, पर 2 क्यारी हो गया 6 and the 6, 7, 8 पर 5 for the 20 8 for the 32 पर 4 for the 16 19 4 and the 4, 5 तब हम लोग इनी सबको add कर देंगे 5, 6 यह पर फिर 4 हो गया 9, 13, 16 1, 8 plus 8 16 17, 18, 19 1, 6 तरसे इतने चेयर्स का कॉस्त है 6,96,465 एक चेयर का कॉस्त है 1,485 469 चेयर्स का कॉस्त है 6,96,465 65 तो यहाँ पर कुछ वर्ड प्राउब्म्स अब लोग ने कम्लीट कर जिया है तो इस इस दी अन्ड वी चाप्टर प्लीज़्स का कॉस्क्राइब मैं चैनल और थैंक यू सो मच पर वाचिंग प्लीज़्स का कॉस्क्राइब प्लीज़्स का कॉस्क्राइब प्लीज़्स